So hello guys, welcome back to blog. तो आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो बहुत दिनों से मैंने अभी एक हफ्ते से कोई भी जॉब वाली वीडियो नहीं लेके आया था, सिर्फ नॉर्मल आपको मम्मी अभी आई थी इसलिए घुमाने में थोड़ा बिजी था और बाकी सारी जो जॉब का अपडेट है इसके रिगार्डिंग मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। इसलिए मैंने सोचा कि आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन तीन जॉब बताऊं, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे ये मैसेज करते हैं कि भैया नॉर्मल मैंने सिर्फ Graduation किया है लेकिन मुझे IT company के अंदर जॉब करना है, किसी अच्छी सॉफ्टवेयर कंपनी के अंदर जॉब करना है और मैं जॉब कैसे पा सकता हूँ, किस तरीके से फिल कर सकता हूँ, ये चीज़ें उनको नहीं पता रहती है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आज इस वीडियो के अंदर मैं ऐसी तीन कंपनियों के बारे में बताऊँगा कि जो टॉप कंपनीज़ है और जो IT sector में ही काम करती हैं, लेकिन वो Graduation के लेवल पे हायरिंग करती है, तो ग्रेजुएट्स उसको ईजी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले कुछ चीज़ें पहले जानकारी लेना ज़रूरी है। मैं सबसे पहले बता देता हूँ कि नॉर्मली सबसे पहले इसमें अप्लाई करने के लिए आपको Graduation कोई भी लेवल से आप अगर नॉर्मल B C A, B B A या B S C, B A, B com कुछ भी अगर आप तैयारी करते हो तो अपना Graduation पहले कंप्लीट कर लो। Graduation का रिजल्ट जो मार्कशीट होता है वो आपके पास होना ज़रूरी है, क्योंकि उसकी वजह से ही आपका फॉर्म फिल कर पाओगे। तो 2021, 2022 और 2023 जिन्होंने भी पास आउट कर लिया अपना Graduation वो इजी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी सारी जो डिटेल होती है वो उस लिंक पे दे दूंगा मैं, डिस्क्रिप्शन में तीनों जॉब की लिंक दे दे दूंगा, वहाँ से आप इजी तरीके से अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने से सारी चीज़ें पहले पढ़ सकते हो, पढ़ने के बाद अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि Graduation लेवल पे या IT level की जो जॉब होती है उसके लिए आपको online ही अप्लाई करना होता है। आफ्टर कोविड क्या हुआ कि बहुत सारा जो वॉक इन इंटरव्यू था वो सारी चीज़ें online ही कन्वर्ट हो गया, यानी कि जो सॉफ्टवेयर कंपनी जो अपना इंटरव्यू लेती थी वो अब online के थ्रू कर दिया कि पहले online असाइनमेंट एग्जाम दो, एग्जाम में फिल करो, उसके बाद बहुत सारे टेस्ट होंगे, टेस्ट क्लियर करने के बाद फिर आपका इंटरव्यू के लिए डेट सिलेक्ट होगा और उस इंटरव्यू के डेट पे या तो वो online हो जाएगा या तो आपको एक डेट और एड्रेस के साथ में बुलाया जाएगा, उस कंपनी में जाके आप अपना एड्रेस के लिए इंटरव्यू दे सकते हो। तो इसके लिए चलिए मैं तीनों को लाइन से एक एक कंपनी के बारे में आपको डिटेल में बता देता हूं और आप इसी तरीके से अप्लाई करना। मैं अप्लाई करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि मैंने बहुत सारे वीडियो में अप्लाई करके आपको दिखा दिया, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएंगी तीन कंपनी के बारे में, इसलिए मैं एक एक करके कंपनी का नाम और जॉब प्रोफाइल क्या है और कहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो ये सारी चीज़ें आपको साथ शेयर कर देता हूँ। तो बढ़ते हैं हमारे सबसे पहली कंपनी की तरफ कि हमारी पहली कंपनी कौन सी। जो हमारी पहली कंपनी है वो है accenture कंपनी, जो कि बहुत बड़ी IT company है और इसमें Graduation के लेवल पे वैकेंसी है। इसमें कोई भी अप्लाई कर सकता है, चाहे उसने बीसीए की नॉर्मल हम लोग Graduation चाहे वो BCA, BBA, BCom, BSc, BA, BA तक के भी हायरिंग आराम से कर सकते हैं। तो नॉर्मल आपने अगर कोई Graduation, सिंपल Graduation किया है तो वो आप इजी तरीके से अप्लाई कर सकते हो। और जॉब की जो प्रोफाइल है वो है system and application service associate की जॉब प्रोफाइल है। और बाकी सारी जो डिटेल है कि सैलरी कितनी रहेगी, वर्क लोकेशन क्या रहेगा, वो सारी चीज़ें आप वहाँ पे लिंक पे क्लिक करके देख सकते हो। लिंक कहाँ मिलेगा, जब भी आप डिस्क्रिप्शन में क्लिक करोगे तो वहाँ आपको पहली accenture करके एक जॉब के सामने एक लिंक दिखेगा, उस लिंक पे क्लिक करो, सारी डिटेल पढ़ो, अपना नाम, एड्रेस, रिज्यूमे, फोटो या जो भी डिटेल होती है वहाँ पे डाल दो, अप्लाई कर दो, आपका जॉब फिल हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हमारे दूसरी कंपनी की तरफ। जो दूसरी कंपनी वो है concentrix कंपनी। ये भी बहुत ही बड़ी कंपनी है और ये भी एक तरीके की IT field में ही काम करवाते हैं। और इसका जो जॉब प्रोफाइल है वो रिप्रेजेंटेटिव एसोसिएट का जॉब प्रोफाइल है।
बहुत ही अच्छी कंपनी है, इसके लिए भी डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, वहाँ पे आप क्लिक करके जॉब के बारे में पूरी डिटेल पढ़ सकते हो। और इसको भी कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, चाहे उसने कोई भी graduation में किया हो, B A, B com, B S C कुछ भी किया हो, वो ईजी तरीके से इसमें अप्लाई कर सकता है। अप्लाई करने के बाद वो अपना फॉर्म वगैरह फिल कर दे, उसके बाद इंटरव्यू के लिए या जो एग्जाम होगा एग्जाम के लिए सारी डिटेल उसको भेज दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है, वहाँ से आप अप्लाई कर लो। तीसरी जो कंपनी है वो कोई छुपी छुपाई कंपनी नहीं है, वो भी बहुत ही अच्छी कंपनी, नोएडा में भी उसके बहुत सारे ब्रांचेस है, वो है genpect कंपनी। genpect कंपनी मतलब अब बीपीओ के अंदर तो नंबर वन पाई जाती है, लेकिन ये जो वैकेंसी आई है वो बीपीओ के लिए नहीं है, कॉलिंग जॉब नहीं है। ये जॉब उनके लिए जो अपना अकाउंट वगैरह संभालते हैं, जैसे बीकॉम आप करते हो, बीकॉम में अकाउंट्स वगैरह और मैथ्स के रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं। जैसे बैंकिंग की जॉब बोलो तो बैंकों में अकाउंट से रिलेटेड, इंश्योरेंस कंपनी में अकाउंट से रिलेटेड होता है, तो उस तरीके से एक अकाउंटेंट का जॉब होता है। इसके लिए भी जॉब डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहाँ से आप क्लिक करके सारी चीज़ें पढ़ सकते हो। लेकिन इसमें जो अप्लाई कर सकता है वो दो ही लोग अप्लाई कर सकते हैं, या तो आपने graduation में अपना बी कॉम किया है या तो आपने बी बी ए किया है, दो ही लोग graduation के लेवल पे इसको अप्लाई कर सकते हो। तो इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप अप्लाई कर लो। और नॉर्मली इन तीनों जॉब प्रोफाइल के लिए क्या-क्या चीज़ें आपकी ज़रूरी है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। ये तीनों जॉब प्रोफाइल को आ, आप जब भी एग्जाम के लिए फॉर्म भरो तो इसमें एक चीज़ आप कॉमन देखोगे, वो दो चीज़ें। एक तो आपकी जो इंग्लिश है वो रिटन और वर्बल दोनों चीज़ें बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। आपकी कम्युनिकेशन स्किल इतनी अच्छी होनी चाहिए, मतलब 90% 80% एक्यूरेसी होनी चाहिए, क्योंकि ये सब जॉब प्रोफाइल जो होती है वो IT company, IT company normal English जो है वो बहुत ही अच्छा मांगती है, तो इस वजह से थोड़ा बहुत अपना कम्युनिकेशन स्किल सुधार लेना। दूसरी चीज़, अपने एक्सेल वगैरह या जो एम एस वर्ड होता है या जो कंप्यूटर रिलेटेड जो बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है वो चीज़ें आपको पता रहनी चाहिए, क्योंकि IT company की जॉब है तो आपको कंप्यूटर रिलेटेड, क्योंकि नॉर्मल graduation कभी-कभी जो लोग बीए करते हैं या बीकॉम करते हैं तो उनमें कंप्यूटर एप्लीकेशन या कंप्यूटर के बारे में स्टडी नहीं कराई जाती है, तो इस वजह से थोड़ा बहुत अपना कंप्यूटर का जो बेसिक होता है वो अच्छे तरीके से करके जाए, क्योंकि जो भी जॉब प्रोफाइल होगा वो आपको कंप्यूटर के ऊपर ही वर्क करना पड़ेगा। इसलिए कंप्यूटर की अच्छी खासी थोड़ी बहुत नॉलेज ले ले, अपना कम्युनिकेशन स्किल सुधार ले, तो जॉब प्रोफाइल आपको अच्छी हो जाएगी और जॉब मिलने की श्योरिटी मेरी है, पूरे तरीके से आपका जॉब कन्फर्म हो जाएगा। बस इंटरव्यू में अच्छे खासे आप आ, अच्छे तरीके से उनको जवाब दे दो, अच्छे से अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड करके जाओ, कम्युनिकेशन स्किल अच्छी करके जाओ, और जो भी वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं अपना सीधा सीधा जवाब दो, तो आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा और आपकी जॉब कंफर्म हो जाएगी। लेकिन इसमें आपको online ही सारे एग्जाम फॉर्म भरने पड़ेंगे। मैंने तीनों के नाम के साथ तीनों का लिंक दे दिया, वहाँ से आप इजीली पढ़ सकते हो। अगर आपको सूटेबल लगता है कि आपकी जॉब प्रोफाइल के साथ सूटेबल है, आपने ये ये क्वालिफिकेशन किया हुआ, तो आप इसी तरीके से अप्लाई कर लेना। और आगे और भी जॉब की बहुत सारी वीडियोज़ आएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। तो बस आज छोटी सी वीडियो थी, मैंने सोचा कि तीन जॉब के बारे में आपको बता दूँ, तो इस वीडियो को एंड करता हूँ। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना। तब तक के लिए बाय।